नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। यदि आप Nj mutual fund में अकाउंट ओपन किए हुए हैं तो एनजे में दो ऐप है, एनजे ई वेल्थ जहां पे आप परचेज, एसआईपी, ट्रांजैक्शन, रिडम्पशन कुछ भी कर सकते हैं, मतलब ट्रांजैक्शन कर सकते हैं एनजे ई वेल्थ के ऐप में। दूसरा ऐप है Nj client desk, जहां पे आप सारे फंड को व्यू कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। एक बार आईडी पासवर्ड लगा के इसको आपने सबमिट कर दिया, फिर बार बार आपको आईडी पासवर्ड डालने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो Nj client desk आपके मोबाइल में होना चाहिए, आपके अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू करने के लिए, हमेशा देखने के लिए Nj client desk app जरूरी है। कुछ भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो उसके लिए Nj Wealth का ऐप जरूरी है। तो अभी हम बात करेंगे Nj client desk के ऐप के बारे में। ऐप तो ऐप होता है, लेकिन जब आप website पे ओपन करेंगे Nj client desk को, तो उसका व्यू इस तरह से होता है Nj client desk के website का। आपको यहाँ म्यूचुअल फंड पे जाना है, उसके बाद वैल्यूएशन रिपोर्ट में जाना है। वैल्यूएशन रिपोर्ट में जाने के बाद सबसे नीचे चेक ऑल का एक बॉक्स है, इसको टिक करना है, अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे जितना ट्रांजैक्शन आपने किया है वो सारे शो होने लगेंगे जब जब से आपने परचेज किया है। मेरे केस में जो मैंने परचेज किया था 2016 में परचेज किया था, 30 जनवरी 2018 में परचेज किया था, तो ये सारा डाटा पीछे हिस्ट्री में क्या क्या परचेज किया, कब कब परचेज किया, वो सारा डाटा आ जाएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये सारे ट्रांजेक्शन का statement आपको एक निकाल के रखना है। statement निकाल के आप अपने फाइल में रखेंगे, सेफ रखेंगे, घर में रखेंगे और घर के मेंबर को बता के रखेंगे। इसके लिए आपको यहाँ प्रिंट के ऑप्शन में जाना है और प्रिंट करके 20 पेज, 25 पेज, 10 पेज, जितना भी पेज है उसको अपने फाइल में सिक्योर करके रखेंगे। ये प्रिंट आउट निकाल के जरूर रखना है एक। इसमें वो सारे डिटेल्स हैं। यदि आप फैमिली मेंबर्स के नाम पे भी इन्वेस्ट किए हैं तो नेम वाइज यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, फोलियो नंबर मेंशन है, स्कीम का नाम मेंशन है, कब पैसा जमा किया था वो मेंशन है, उसका क्या क्या वैल्यू है वो भी मेंशन है। तो आपको ये प्रिंट निकाल के अपने फाइल में जरूर रखना है। Nj client desk के डेस्कटॉप वर्जन में जाके आपको ये प्रिंट आउट मिलेगा। सेम आईडी पासवर्ड काम करता है जो Nj client desk के ऐप में आप यूज करते हैं, वही आईडी पासवर्ड आपको website में भी डालना है। यदि आपके पास Nj client desk का आईडी पासवर्ड नहीं है तो मुझे व्हाट्सएप करेंगे, मैं आपको मेल और मोबाइल पे आईडी पासवर्ड भेज दूंगा। Thank you so much.